कविता Barish Ke Din। सन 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 हवा बहे, आई बारिश की बौछार, खिड़की दरवाजे रह गए खुले, अस्त व्यस्त हुआ संसार। खिली धूप फिर उसके बाद, आह है वह कितनी मीठी। फिर घिर आए काले बादल, जोरों की बारिश होती, धूमिल दिखती है यह सृष्टि, जाए जहां तक अपनी दृष्टि। खिचड़ी का दिन है यह आज, चलो मनाए फिस्ट। क्या खाना चाहते बोलो, बैठ बनाए लिस्ट। बच्चों, यह कविता बारिश के दिनों पर आधारित है। प्रस्तुत कविता में बारिश का वर्णन किया गया है। सनसनाती हुई हवा बह रही है, ये हवा के बहने की आवाज है, सन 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 सन। और बारिश की बौछारें भी पड़ रही हैं। बौछारें मतलब पानी की, बारिश की बूंदें। हवा के झोंकों से खिड़की दरवाजे सब खुले जा रहे हैं। समस्त संसार अस्त व्यस्त हो गया है। बारिश के बाद धूप खिली है। जब बारिश के बाद बच्चों धूप खिलती है तो बहुत ही वो मीठी लगती है, बहुत ही आनंददायक लगती है, क्योंकि बारिश के ठंड से हमें मुक्ति मिलती है। लेकिन फिर से काले बादल छा गए और जोरों की बारिश शुरू हो गई, जिससे जहां तक दृष्टि जा रही हो, दृष्टि का अर्थात है नजर, पूरी दुनिया धुंधली दिखाई पड़ती है। यहां पर लिखा गया है बच्चों धूमिल, धूमिल मतलब धुंधली। बारिश के मौसम में गर्मा-गर्म खिचड़ी खाया जाता है। तो यहाँ बच्चों कवि आह्वान करता है, कवि हमें कहता है कि आओ फिस्ट अर्थात भोज का आयोजन किया जाए और तरह-तरह के व्यंजनों की सूची बनाई जाए, लिस्ट बनाई जाए, जिसे हम बारिश के दिनों में चखेंगे। हम अगली कक्षा में शब्दार्थ और संयुक्ताक्षर पर कार्य करेंगे।